भारतीय स्टेट बैंक के द्वारा 1226 पदों के लिए सीबीओ पदों के लिए 21 से 30 वर्ष के अभ्यर्थियों से आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें कैटेगरी वाइज सात सौ पचास रुपये आपको शुल्क देना होगा। पात्रता आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ऑनलाइन आपको आवेदन यहां पर करना होगा। आवेदन की अंतिम तिथि 12 जनवरी 2022 रखी गई है। तकनीकी छात्रों को मिलेगा टैबलेट, सामान्य स्नातक को स्मार्टफोन, सैमसंग, लावा, आइशर जैसी कंपनियों के ये स्मार्टफोन और टैबलेट रहने वाले हैं। दस हज़ार आठ सौ रुपये का मोबाइल फ़ोन रहने वाला है और वहीं पर बारह हज़ार सात सौ रुपये का टैबलेट यहाँ पर रहेगा। 20 दिसंबर के बाद इसका जो वितरण है वो शुरू कर दिया जाएगा। लगभग इसमें 4,700 करोड़ रुपए की लागत लग रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ इसका वितरण समारोह करेंगे और टैबलेट केवल इन अभ्यर्थियों को दिया जाएगा, जैसे कि तकनीकी शिक्षा में डिप्लोमा, आईटीआई, प्रशिक्षित अभ्यर्थी, राजकीय एवं निजी मेडिकल कॉलेज, डेंटल, ठीक है, एमडी, इस तरह के छात्रों को यहाँ पर टैबलेट दिया जाएगा। और स्मार्टफोन स्नातक, स्नातकोत्तर विद्यार्थी, सेवा मित्र पोर्टल, पंजीकृत कुशल श्रमिक, ठीक है, इस विभाग में जो भी सम्मान योजना, एसएससी, एसटी, पिछड़ा वर्ग, इन सभी जितने भी छात्र हैं आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इन सभी को स्मार्टफोन दिया जाएगा। वहीं पर अगर बात करें तो अभी तक 40 लाख छात्रों ने पंजीकरण कर लिया है। क्या आपने पंजीकरण किया है? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मंत्री का आवास घेरने पहुंचे अभ्यर्थियों को पुलिस ने भेज दिया इको गार्डन। जी हाँ, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का यह मामला है और यहाँ पर अभ्यर्थियों ने घेराव भी किया। उसके बाद बाईस हज़ार सीटों को जोड़ने की लगातार मांग कर रहे हैं। उनका कहना है कि अड़सठ पाँच सौ की जो बाईस हज़ार सीटें रिक्त हैं उन्हें उनहत्तर हज़ार में जोड़ दिया जाए। वहीं पर उन नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर भी यहाँ पर जो बेसिक शिक्षा मंत्री हैं उनका आवास का घेराव किया गया, लेकिन समस्त अभ्यर्थियों को यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया गया। देख सकते हैं आप स्क्रीन पर, इस तरह से गिरफ्तार करके उन्हें इको गार्डन भेजा गया, बहुतों को इधर उधर किया गया। वहीं पर शिक्षक भर्ती के लिए अभ्यर्थियों ने भाजपा कार्यालय का भी घेराव किया और मांग की कि जल्द से जल्द नई शिक्षक भर्ती निकाली जाए। साथ में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में अड़सठ पाँच सौ की जो भी बाईस हजार रिक्त सीटें हैं उन्हें भी जोड़कर उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को पूरी तरह से पूरा किया जाए। वहीं पर बड़ी अपडेट है, दरोगा भर्ती को लेकर 850 पदों पर नई भर्ती का विज्ञापन जारी होने जा रहा है। इनको अवसर मिल सकता है। भर्ती बोर्ड अगले वर्ष शुरू करने जा रही है ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया और इसमें 850 पदों के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। हम आपको बता दें कि ये प्रक्रिया शुरू होने जा रही है। इन पदों पर भर्तियां जल्द विज्ञापन भी जारी कर दिया जाएगा और अगले वर्ष की शुरुआत में अभ्यर्थियों से जो आवेदन की प्रक्रिया है वो ले ली जाएगी। इसके तुरंत बाद जो इनके परीक्षा का कार्यक्रम है, जून 2022 में लगभग जो परीक्षा है वो करवा ली जाएगी, लिखित परीक्षा जो कि ऑनलाइन होने वाली है।
उसके बाद कॉलेज के छात्रों ने नई दिल्ली में यहाँ पर टाइप किया था पेपर। जी हाँ, यूपीटीईटी का यह मामला है। छपाई का ठेका मिलने के बाद ही प्रेस में कर्मचारियों की नियुक्ति की गई थी। इतनी बड़ी धांधली है। एसटीएफ की ओर से केस दर्ज कर लिए गए हैं, समस्त जो भी लोग हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। और 23 लाख रुपए में पेपर छापने का ठेका था, जो कि 23 लाख में था, जो कि ठेका 13 करोड़ रुपए में दिया गया था। इतनी ज़्यादा यहाँ पर धांधली हुई थी। टीटी को इस बार जो आपका गेट होगा वो आधे घंटे पहले बंद कर लिया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पेपर लीक जैसी कोई भी संभावना न हो, इसलिए नए सचिव ने बहुत सारी कार्रवाई यहाँ पर की है, बहुत सारे बदलाव यूपीटीईटी में कर रहे हैं। टीटी पर्चा लीक में कंपनी की लापरवाही थी, जिस कारण से पिछला जो टीटी था वो रद्द हो गया और लीक हुआ। लेकिन इस बार बहुत सारी कार्रवाई, कड़ी कार्रवाई की जाएंगी पेपर लीक मामले को रोकने के लिए। वहीं पर असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती की जो उत्तर कुंजी है सैंतालीस विषयों की 2002 पदों के लिए, वो फिलहाल जारी कर दी गई है और 18 दिसंबर तक इसके लिए आपत्तियां मांगी गई हैं। जो भी उम्मीदवार हैं अपनी उत्तर कुंजी चेक करने के साथ आपत्तियां दर्ज करा सकते हैं। सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा चयन का जो भी अंतिम परिणाम है वो जारी कर दिया गया है। UPPSC यहाँ पर बताया है कि पाँच वर्ष के इंतजार के बाद तीन सौ चौवन अभ्यर्थियों को सरकारी नौकरी की सौगात आखिर में आयोग ने दे ही डाली है। वहीं पर अपडेट है कि 641 रिक्त पदों के सापेक्ष तीन सौ चौवन अभ्यर्थियों का ही चयन हुआ है। दो सौ सत्तासी पद अभी भी फिलहाल खाली पड़े हैं, योग्य अभ्यर्थी नहीं मिले। वहीं पर परीक्षा तिथि बदली है, फिर भी समस्या यहाँ पर बरकरार है। जी हाँ, ये बात हो रही है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की प्रविधि शिक्षा अध्यापन परीक्षा जो 2021 की टाली गई, जिसे पहले 22 दिसंबर को प्रस्तावित किया गया था, लेकिन उसी दिन हाईकोर्ट की समीक्षा अधिकारी की परीक्षा थी, इसलिए अभ्यर्थियों ने मांग की थी कि उस परीक्षा को फिलहाल टाल दिया जाए और सचिव को ज्ञापन दिया था। तो प्रवक्ता पॉलिटेक्निक परीक्षा भी तारीख टालने की मांग की थी, जिसके बाद अखबार में इसको प्रमुखता से छापा गया था और उसके बाद आयोग ने 3 दिसंबर को प्रधानाचार्य, व्याख्याता और कर्मशाला अधीनस्थ के जो पदों में भर्ती परीक्षा थी उसे 22 दिसंबर कर दिया। लेकिन अब अभ्यर्थी चाहते हैं कि 22 दिसंबर की परीक्षा तारीख भी टाल दी जाए, क्योंकि 50 दिन पूर्व ही UPSI की जो परीक्षा तारीख है वो 22 दिसंबर को घोषित की गई थी। इसलिए एक ही दिन दो परीक्षाएं पड़ने के कारण बहुत सारे छात्र दोनों परीक्षाओं से वंचित हो सकते हैं।